Hello students, welcome you all back. Today I will be discussing the poem The Voice of the Rain. Class 12th में, Part 2, यानि की 2nd term में, ये poem आपके course में mention हुई है. The Voice of the Rain मतलब पारिश की आवाज. और ये poem जो है Walt Whitman ने compose की है. Walt Whitman के बारे में briefly discuss करते हुए, मैं आपको दो-ती लाइने बताना चाहूंगी. Walt Whitman जो थे, वो एक American writer थे. He was a journalist, essayist, and a writer, and a composer too. और जो Walt Whitman थे, उनके works के अंदर, उनके जितने भी जो writings देंगी है, जो work रहे है, उनके अंदर realism, जो reality है, असलियत है, वो आपको realism जो है, उसका tinge, उनके सभी works के अंदर मिलेगा. प्रीडॉमिनेंटली, ठीक है, मेंली उनका जो theme रहता था, that was realism. अगर हम इस poem की बात करें, इसके अंदर there are only two stanzas, it's a very short poem, all right, and अभी हम इसको cover करेंगे, तो let's do a quick reading, a recitation, followed by the understanding of the meaning, okay. तो voice of the rain, बारिश की आवाज, तो अगर आपसे पुछे बारिश की आवाज कैसी होती है, तो आप लो कहेंगे, माम टिप टिप, चम चम, जब आवाज आती है, तो हमें अच्छा लगता है, बहुत सारे animals, insects, birds जो हैं, उनका song भी शुरू हो जाता है, मित्ती की कुश्पू आती है, हमारा mood भी alter हो जाता है, तो बारिश की आवाज जो चप चप और टिम टिम और चम चम होती है, वो हम से क्या कहती है, ठीक है, तो let's read it, कि Walt Whitman की नजर से उनके उनकी perspective में बारिश की आवाज क्या कह रही है, And who art thou, said I, to the soft falling shower, मैंने बारिश से पुछा कि तुम कौन हो, ठीक है, यह, this is old English, so thou here is you, soft falling shower, जो धीमे धीमे से, मद्धम मद्धम से, जो शावर हो रही थी, जो बारिश की पुदे किर रही थी, मैंने उनसे पूछा कि तुम कौन हो, Which strange to tell, gave me an answer, जो कि बहुत अजीद था, लेकिन उन्होंने मुझे आंसर किया, उन्होंने मुझे आंसर किया, As here translated, जो कि मैं यहां translate कर रहा हूं, I am the poem of earth, मैं धर्ती की कविता हूं, poem हूं, Said the voice of the rain, तो पारिश की आवाज ने कहा, मैं धर्ती की कविता हूं, मैं धर्ती का संगीत हूं, Eternal I rise, impalpable, out of the land, on the bottomless sea, बोलती है कि मैं, Eternal मतलब हमेशा, मैं हमेशा ही उपर उठती हूं, और मैं धर्ती से उठकर के, ऐसे समुद्र से उठकर, जिसका तला ना हो, Bottomless, जिसका कोई end ना हो, बहाँ से उठके मैं, आसमान में जाती हूं, I rise, Okay, upward to heaven, कहां जाती हूं, heaven की तरफ जाती हूं, स्वर्क की तरफ जाती हूं, मतलब उपर, up there in the sky, whence vaguely formed, altogether changed, and yet the same, मेरी जो shape है, मेरी shape और form totally change हो जाती है, और फिर भी मैं वही की वही रहती हूं, मतलब धर्ती से पानी जो है समुद्र के अंदर, वो भाब बना, evaporate हुआ, vapors की form ली, वो heaven में गया, it gets condensed, वो ठंडा हो गया, वो बादल बन गया, और फिर से पानी बनकर वापस धर्ती पर बरस गया, when it is too hot, when the season changes, तो बारिश होती है, तो बोलती है कि मेरे कई रूप change हुए, my vaguely form change, and yet the same, और फिर भी मेरी जो shape रहती है, form रहती है, वो same ही रहती है, पानी बनकर गई थी, और पानी बनकर लॉट आई, लेकिन बीच में कई बार shape सीज होई, okay, तो ये voice of the rain है, बारिश ने अपनी आवाज में ये answer किया, so let's go to the second stanza, I descend to leave the drawers, at me's dust layers of the globe, and all that in them without me were seeds only, latent unborn, and forever, by day and night, I give back life to my own origin, and make pure and beautify it, for a song issuing from its birthplace, after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns, okay, तो बारिश के आवाज उसके बाद क्या कहती है, कि मैं उसके बाद जो है, मैं नीचे आती हूँ, धर्ती पे आती हूँ, और जहाँ ड्रोव हो, सुखा हो, वहाँ आती हूँ, आतमी, जहाँ छुटे-छुटे कन हो, पृत्वी की धूल की परती हो, dust layers of the globe, ठीक है, मैं वहाँ आती हूँ, और वहाँ पर जो भी मेरे बिना निर्जीव थे, वो सारे बीज, seeds, वो सारे seeds जो latent पड़े थे, जो निर्जीव पड़े थे, बिना जीवन के पड़े थे, और उनका जन्म नहीं हुआ था, क्योंकि उनमें से पौधे अंकुरित नहीं हुए थे, मैं आती हूँ, मतलब बारिश जब आती है, तो उनका birds हो जाता है, उनमें से चोटी-चोटी कोफले, चोटी-चोटी saplings निकल के आ जाती है, तो बारिश बोलती है कि by day and night, दिन हो या रात हो, मैं जहां से origin हुआ था, जहां से मैं चली थी, जो मेरा original source था, मैं उसमें वापस मिल जाती हूँ, और उसको भी जीवन देती हूँ, ठीक है, जब गर्मी होती है, बारिश नहीं होती है, तो नदियां, जहरने, तलाब, पॉंड, जीले, सब कुछ सूम जाती है, और फिर वापस, जैसे ही rain होती है, वो सब फुल हो जाती है, तो rain बोल रही है, कि मैं अपने origin को भी life देती हूँ, जब मैं धर्ती पर वापस आती हूँ, तो मिट्टी को साफ करती हूँ, कानों को साफ करती हूँ, जहां सूखा होता है, वहां आती हूँ, और अपने ही source में मिलकर, उसको फिर से जीवन देती हूँ, और मैं उसको भी pure कर देती हूँ, पवित्र कर देती हूँ, और मैं उसको खुबसूरत beautify बना देती हूँ, सुन्दर बना देती हूँ, क्योंकि वो हरा बरा हो जाता है, फुल हो जाता है, फिर से उसमें volume of the water भी जो है, बीज अंकुरी थोकर के पौदा बन जाता है, ठीक है, तो बोलती है, बारिश ये बाद बोलती है, कि मैं जहां से पैदा हुई, अपने बर्थ प्लेस से, जहां से मैं चली, घूमते फिरते वहीं वापस चली आती हूँ, और उसको fulfill कर देती हूँ, बहर देती हूँ, ठीक है, जूमते बारिश आती हूँ, और जब मैं वापस आती हूँ, तो मैं प्यार से वापस आती हूँ धरती पर, और हर चीज को फिर से हरा भरा शुद्ध और ब्यूटिफाई कर देती हूँ, इसके पार जो इसकी rhyme scheme है, वो blank words है, ठीक है, ब्लांक words जो है, Walt Whitman के works में बहुत जादा predominant थी, ठीक है, क्योंकि इसके अदर कोई भी rhyming words जो है, towards the end आपको नहीं मिलते हैं, तो इसके अदर question answer जो है, we will discuss in the next slide, और in the next video, इसमें सिरफ ये धिहान देंगे कि दो ही आवाजी हैं, one is of the poet, जो कि पूछते हैं सवाल, and the other voice is the voice of the rain, जो कि answer करती है questions of the poem, okay, so that's it, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी next video में, we will all the questions and the discussion of the answers, thank you, have a good day, stay healthy, stay safe, goodbye,